नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल bscaimwithshivam में, और मैं Shivam दुबे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं indian constitution, बिल्कुल वन लाइनर के फॉर्म में आपके क्वेश्चंस रहेंगे। और सबसे पहले 28 मार्च 2022 से जो सभी बच्चे हैं शामिल होने वाले हैं एग्ज़ाम्स में, BA BSc BCom के सभी बच्चों को एग्ज़ाम्स की अग्रिम शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। भगवान आपको आपके सही पथ पर अग्रसर करे, आप सब सफल हों। और अगर हम बात करें एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग जो आपका पाठ्यक्रम ऐड हुआ था, नया पाठ्यक्रम आया था, उसी नए पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें indian constitution की, जी हाँ बिल्कुल, indian constitution अगर आपने BSc 1st year में अगर आप हैं, फर्स्ट सेम अगर आपका है और साथ ही में indian constitution अगर आपने सेलेक्ट किया हुआ है, तो ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। <clears throat> हम बात करें अगर वन लाइनर क्वेश्चन की, तो सारे के सारे वन लाइनर क्वेश्चन होंगे और सब कुछ धुआं धुआं जो है बिल्कुल कर दिया जाएगा। आपके लिए एक जोश जगाने के लिए आपको एक शायरी हमने जो है वो राइट करी है। सफलता की कीमत जिंदगी से ज़्यादा नहीं, और जो हार से निराश हैं उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं। तो जय हिंद, वंदे मातरम। तैयार हो जाइए और कॉपी पेन उठा लें। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हम जानेंगे बिना रुके। ये वीडियो जो है बिल्कुल सुपर फास्ट वीडियो रहेगी और ऑब्जेक्टिव पेपर जो है indian constitution का होने वाला है, तो हमने वन लाइनर के फॉर्म में सब कुछ लिखा है। पेपर आपका बहुत नज़दीक है, इसलिए थोड़ा सा फास्ट चलेंगे, ठीक है। जो आपको क्वेश्चन, अ, लिखना हो तो वो आप रोक रोक करके नोट्स बना लें, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। संविधान सभा की जो उत्पत्ति है वो कैसे हुई या किस शब्द से हुई, क्वेश्चन ऐसा आ सकता है। तो लैटिन शब्द से जो है संविधान सभा की उत्पत्ति हुई है और कॉन्स्टिट्यूरे जो है, अ, लैटिन शब्द है, ठीक है, और जिसका अर्थ होता है भाई प्रबंधन करना, ठीक है, प्रबंधन करना या व्यवस्था करना, या हम बात करें तो आयोजन करना, इसका अर्थ जो है वो हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो बाल गंगाधर तिलक जी ने जो है वो स्वराज विधेयक प्रस्तुत किया था। कब किया था? तो सन 1895 में किया था। क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि स्वराज विधेयक किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया, चार पांच उसमें नेम हो सकते हैं। ऑब्जेक्टिव पेपर होगा क्योंकि, तो आपको सही आंसर लगाना है बाल गंगाधर तिलक। पूछे कब किया गया तो सन 1895 में, ठीक है। बात करेंगे थर्ड पॉइंट की। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो 9 दिसंबर 1946 को जो है संविधान सभा की बैठक हुई। और अंतिम बैठक की अगर बात करें, ये प्रथम बैठक थी 9 दिसंबर 1946 को, और 24 जनवरी 1950 को जो है वो ये अंतिम बैठक थी, ठीक है। चलो, संविधान सभा का गठन किसके अनुसार हुआ, तो आपको लिख लेना है, पता नहीं कितनी बार पूछा गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, है ना। तो कैबिनेट मिशन के अनुसार जो है वो संविधान सभा का गठन हुआ, ठीक। अगर हम बात करें 11 दिसंबर 1946 को गठित संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की हम बात करेंगे। तो ये जो है 11 दिसंबर 1946 को जो संविधान सभा गठित हुई थी उसके स्थायी अध्यक्ष थे। अगर बात करें अगर अस्थायी अध्यक्ष की तो डॉक्टर नंद, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो है वो कहीं ना कहीं अस्थायी अध्यक्ष हो जाते हैं। ठीक है, पॉइंट सिक्स रहेगा आपका 1947 अगस्त में गठित प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब थे, जिन्हें हम बाबा साहब प्यार से कहते हैं। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर, बात करेंगे पॉइंट सेवन नंबर की। संविधान सभा की जो बैठक है कितने दिनों तक चली थी? तो आंसर है इसका एक सौ सड़सठ दिनों तक जो है संविधान सभा की बैठक चली थी। पॉइंट नंबर एट की अगर हम बात करें, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रध्वज को कब स्वीकारा था? तो 22 जुलाई 1947 को जो है वो राष्ट्रध्वज को संविधान सभा द्वारा स्वीकारा गया था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन जो है वो कहीं ना कहीं बम्बई प्रेसिडेंसी से ये निर्वाचित होकर आए थे। संविधान सभा की प्रथम बैठक जो है वो कहाँ हुई थी? तो ये दिल्ली में हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट रहेगा संविधान सभा द्वारा जनगण मन भारत, जनगण मन भारत के राष्ट्रगान के रूप में 24 जनवरी 1950 को जो है वो अपनाया गया और राष्ट्रीय ध्वज हम आपको बता चुके हैं 22 जुलाई 1947 को। नेक्स्ट बात करें अगर हम पॉइंट की, संविधान जो है वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया और 26 जनवरी 1950 को क्या है वो लागू किया गया। आपको बताना है कि जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार हो चुका था तो दो महीने का जो है वो वक्त क्यों लग गया, 26 जनवरी 1950 को क्यों लागू किया गया, इसको आप कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगर आपको पता है तो बताएं, अगर नहीं पता है तो कहीं से भी खोज करके इसकी जानकारी जरूर लिखें। अगर आप लिखते हैं तो सारी चीज़ें आपको है ना बहुत अच्छे से कंठस्थ हो जाती हैं। और इस, इस वीडियो को क्या है आप शेयर भी कर देना अपने दोस्तों को, हो सकता है वो परेशान हो रहे हो, बिल्कुल आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो ये वीडियो बनाई गई है। ठीक है, चलो संविधान लागू होने के समय की अगर हम बात करें तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियां थीं। आपको बताना है कि अभी कितने अनुच्छेद हैं और कितनी अनुसूचियां हैं, इसका भी आप कमेंट करके जरूर बताएं। संविधान सभा की जो विशेषताएं हैं या उनके जो स्रोत हैं, कौन सी, अ, कौन सी चीज़ कहाँ से ली गई है, बिल्कुल ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है वो रोल प्ले करते हैं, तो इसको भी हमने राइट किया है। बात करेंगे भारत शासन अधिनियम 1935। भारत शासन अधिनियम में कौन कौन सी चीज़ें वहाँ से ली गई हैं, तो संघीय तंत्र लिया गया है, राज्यपाल का जो है कार्यकाल वो भी लिया गया है, न्यायपालिका ली गई है, लोक सेवा आयोग की बात करें तो ये भी जो है भारत शासन अधिनियम से लिया गया है। और आपातकालीन उपबंध या प्रशासनिक विवरण की हम बात करें तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है भारत शासन अधिनियम 1935 से ली गई हैं। ब्रिटेन के संविधान से क्या क्या लिया गया है, देखो संसदीय शासन प्रणाली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी कई बार पूछा जाता है। ये ब्रिटेन मतलब इंग्लैंड ही होता है, ठीक है। सेकंड की अगर हम बात करें, विधि का शासन जो है वो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, है ना। हमने सोचा कहीं आप कंफ्यूज ना हो जाए ब्रिटेन और इंग्लैंड में। विधायी प्रक्रिया जो भी जो है वो वो भी ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। एकल नागरिकता की अगर हम बात करें तो ये भी ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा आपका फोर, क्योंकि ये पता नहीं कितनी बार पूछा गया है। आपसे ऐसे पूछ लेते हैं, आपको लगेगा भारत भी जो है वो एकल नागरिकता का प्रावधान है भारत में, और आपसे दो तीन उसमें आपको ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दे देंगे, ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे कि अमेरिका है या फिर कोई और देश है, तो आपको ऐसा लगता है जैसे अमेरिका हो, जबकि अमेरिका में खुद दोहरी जो है वो नागरिकता का प्रावधान है, ठीक है। चलो, भारत में एकल नागरिकता है जो ब्रिटेन से ली गई है, ब्रिटेन के ब्रिटेन के संविधान से ली गई है, ठीक है। चलो बात करेंगे पॉइंट नंबर फाइव की। मंत्रिमंडल प्रणाली की हम बात करते हैं तो मंत्रिमंडल प्रणाली जो है वो कहीं ना कहीं ये भी ब्रिटेन के संविधान से ली गई है, आप लिख जरूर लें। और परमाधिकार लेख की बात करें तो ये भी लिया गया है। संसदीय विशेषाधिकार और द्विसदनावाद की अगर हम बात करें तो ये भी जो है आपका ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। अगर हम बात करें संयुक्त राज्य अमेरिका का जो संविधान है वहाँ से क्या क्या लिया गया, तो मूल अधिकार की बात करेंगे। पॉइंट नंबर वन, मूल अधिकार जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं और न्यायपालिका की स्वतंत्रता जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका से है। न्यायिक पुनरावलोकन सिद्धांत की बात करें तो ये भी जो है वो अमेरिका के संविधान से है। उपराष्ट्रपति का पद जो है अमेरिका के संविधान से है। उच्चतम उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों को हटाए जाने की जो प्रक्रिया है वो भी अमेरिका के संविधान से है। और सिक्स की अगर हम बात करें, राष्ट्रपति पर महाभियोग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार ही पूछा जाता है, आपके एग्जाम्स में ही पूछ सकते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका से जो है वो लिया गया है, ठीक है। ये ऐसे, ये जो आपका indian constitution हुआ या आपके अदर जो salesmenship करके जो भी food nutrition hygiene, ये जो सब्जेक्ट है, ऐसे सब्जेक्ट हैं जो एग्जाम में आपको ना बहुत अच्छे मार्क्स जो है वो आपको गेन करवा सकते हैं। बात करेंगे आयरलैंड के संविधान से क्या क्या लिया गया है। पहला हो जाएगा इसमें, पहला है राज्य के नीति निदेशक तत्व जो है वो आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति जो है वो आयरलैंड के संविधान से ली गई है। राज्य समिति के लिए सदस्यों का जो नामांकन है वो भी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। कनाडा के संविधान की बात करें तो कनाडा के संविधान से लिया गया है सशक्त केंद्रों के साथ संघीय व्यवस्था, केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति। आपको हो सकता है राइटिंग थोड़ी गड़बड़ लगे, लेकिन आप फिर भी समझ जाना, है ना। ऑस्ट्रेलिया के संविधान की अगर बात करें तो समवर्ती सूची जो है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की बात करें तो ये भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से है। और व्यापार, वाणिज्य या समागम की जो स्वतंत्रता है, है ना, तो वो भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। नोट जरूर कर लें, ठीक। चलो बात करेंगे सेवन, दक्षिण अफ्रीका अफ्रीका के संविधान से क्या लिया गया है। दो तीन पॉइंट और रहेंगे इसमें, इसके बाद हम जानेंगे कि मूल अधिकार क्या होते हैं, मूल कर्तव्य क्या होते हैं या नीति निर्देशक तत्व क्या होते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ पढ़ेंगे इसके बाद हम, बस एक दो पॉइंट और रहेंगे।
लिख लें, है ना। दक्षिणी अफ्रीका का जो संविधान संविधान है दक्षिण अफ्रीका का, उससे क्या क्या लिया गया है? तो संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है, है ना, तो ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन की अगर हम बात करें तो ये भी जो है वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है। जर्मन का, जर्मनी का जो बाइमर संविधान है, यहाँ से अगर हम बात करें तो आपातकाल जो है वो जर्मनी के बाइमर संविधान से लिए गए हैं। और आपात संबंध की बात करें तो ये भी जर्मनी के संविधान से है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, लिख जरूर लें। कई बार आपके एग्जाम्स में बहुत सारे ऐसे कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं जिनमें आते हैं और कहीं ना कहीं ये आपके एग्जाम्स की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फ्रांस के संविधान की बात करें तो समता और बंधुता का आदर्श जो है वो फ्रांस के संविधान से हमने लिया है। प्रस्तावना में जो स्वतंत्रता है ये भी हमने फ्रांस के संविधान से ली गई है। चलो जापान के संविधान की अगर बात करें तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की बात होती है तो ये जो है आपकी जापान के संविधान से ली गई है। रूस, या बस ये लास्ट पॉइंट रहेगा, रूस का जो संविधान है सोवियत संघ, इससे क्या लिया गया है? तो मूल जो कर्तव्य हैं वो लिए गए हैं। मूल अधिकार की अगर हम बात करें तो मूल अधिकार जो है वो अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। प्रस्तावना जो है, प्रस्तावना में न्यायिक, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक का आदर्श जो है वो हमने सब कुछ रूस के संविधान से लिया गया है। चलो अब हम पढ़ लेते हैं मूल अधिकार की हम बात करेंगे, बिल्कुल, है ना। मूल अधिकार क्या है? देखो मूल अधिकार पहले क्या थे भाई? सात थे, अब कितने हो गए हैं? छह हो गए हैं। कहाँ है ये? भाग तीन में है, ठीक, लिख जरूर लेना। पहले कितने थे? सात थे, अब कितने हैं? छह हैं। और कहाँ कहाँ है ये? तो भाग तीन में है। ये लिए कहाँ से गए हैं? अमेरिका से के संविधान से लिए गए हैं। और कितने अनुच्छेद में है? बारह से पैंतीस तक है, बिल्कुल। इससे ज़्यादा आपके एग्जाम से और कुछ नहीं पूछ सकते। चलो अब हम देख लेते हैं आखिर में जो छह हैं वो कौन कौन से हैं। तो पहला हो जाता है आपका समानता का अधिकार। कौन सा हो जाता है भाई पहला? समानता का अधिकार। और जो समानता का अधिकार रहेगा आपका होगा फोर्टीन से एटीन, ठीक है, अनुच्छेद तक। बात करेंगे सेकंड, स्वतंत्रता का अधिकार, है ना, तो ये उन्नीस से बाईस तक है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये रहेगा आपका अनुच्छेद तेईस से लेकर चौबीस तक। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की अगर हम बात करें तो ये रहेगा आपका अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस तक। और संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार उनतीस से तीस रहेगा आपका। और लास्ट रहेगा आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये अनुच्छेद बत्तीस में है। तो आप ऐसे याद कर लेना, समता, स्वतंत्रता, शोषण, धार्मिक, संस्कृति, संवैधानिक, और इन्हें याद कर लेना चौदह, अठारह, उन्नीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस और बत्तीस, है ना। ये थोड़ी सी इन्हें भी क्रम से याद कर लेना और इन्हें भी क्रम से ऐसे याद कर लेना, ठीक है। चलो अगर हम बात करें अनुच्छेद बत्तीस, ठीक है, आपसे पूछ सकते हैं अनुच्छेद बत्तीस को जो है वो भारतीय संविधान की आत्मा जो है वो कहा गया है, ठीक है। यहीं से नहीं, आपके कंपटीशन एग्जाम्स की दृष्टि से भी ये जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलो वाक स्वतंत्रता, वाक स्वतंत्रता होती है कि आप अपने दोष सिद्धि के संबंध में आप अपने खुद के संरक्षण के लिए आपको बोलने की स्वतंत्रता है, तो आप बोल सकते हैं। ये अनुच्छेद उन्नीस जो है आपको बताता है। कुछ दिशाओं में जो गिरफ्तारी है या विरोध में संरक्षण की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद बाईस जो है आपको हेल्प करता है।
ठीक है, नीति निर्देशक तत्वों के बारे में हम जान लेते हैं, वो 12 से 35 तक थे और ये जो है आपके नीति निर्देशक तत्व 36 से इक्यावन तक जो है आपके हो जाएंगे। आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, हम आपको पहले बता चुके हैं। और अंतर तत्वों का मतलब होता है अंतर्राष्ट्रीय शक्ति को बढ़ावा देने वाले तत्व हम जिन्हें कहते हैं। ठीक है, बयालीसवें संविधान, बयालीसवें और चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा ये जोड़े गए हैं नीति निर्देशक तत्व, और छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा इनका क्या है संशोधन किया गया था। ठीक, चलो अब हम बात कर लेते हैं अनुच्छेद 45 में बालकों और निःशुल्क बालकों को क्या है निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का <clears throat> प्रावधान है। ठीक है, तो अनुच्छेद कितने में है, 45 में है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं मूल कर्तव्य के बारे में। ठीक है, चलो नोट कर, नोट्स जरूर बनाते रहें, नोट्स करते रहें। ठीक है, नेक्स्ट क्या रहेगा, मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य जो है वो 11 है। ठीक है, क्या है, कितने हैं, 11 है। पहले कितने थे, पहले 10 थे, अब कितने हैं, 11 हैं। जो संपत्ति का अधिकार है कहीं ना कहीं कानूनी अधिकार में जो है वो तब्दील हुआ था। जो पहले आपका जो अधिकार था अब क्या है वो कर्तव्य बन गया है, तो वही आपके 7 से 6 हो गए थे, ये जो 10 से 11 हो गए। ठीक है, ये रूस के संविधान से लिए गए हैं। मूल कर्तव्य जो है वो रूस के संविधान से है, और मूल अधिकार की अगर हम बात करें तो ये हो जाएंगे आपके अमेरिका के संविधान से। ये भाग 4 काम हैंगे। ठीक है, ये कहाँ है, भाग 4 काम है। बात करें 1950 में लागू संविधान में नागरिकों को केवल मूल अधिकारों का उल्लेख किया गया था। ठीक है, 1976 की बात करें तो यह अनुभव किया गया था कि मूल कर्तव्यों का नहीं, इसमें उल्लेख नहीं हुआ था, तो 1976 में अनुभव किया गया था कि मूल कर्तव्यों का भी उल्लेख किया जाना चाहिए। तो कब जोड़े गए, 1976 में। ठीक है, आप जरूर बताना वीडियो कैसा लगा आपको। सब कुछ धुआं धुआं करने की कोशिश करी है और एंड, एंड तक हम पहुंच गए हैं और सारी चीज़ों को बेहतरीन तरीके से हमने क्या है कंप्लीट कर लिया है। एक दो वीडियोस और देंगे, उसमें आपका पूरा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट हो जाएगा। सब्सक्राइब जरूर कर लेना अपने परिवार bscaimwithshivam को जो बात करता है सिर्फ और सिर्फ राष्ट्र हित में, देश हित में फ्री शिक्षा की। ठीक है, बहुत सारे, अ, ऐसे होते हैं, ऐसे कोचिंग संस्थान चलाते हैं जो पेड कोर्सेज देते हैं, उन सभी को ये चैलेंज है। बिल्कुल bscaimwithshivam जो है आपको फ्री शिक्षा देने के लिए और कसमबद्ध है और बिल्कुल फ्री शिक्षा देंगे। और भोजन पोषण एवं स्वच्छता का जो बिल्कुल संपूर्ण डिटेल जो हमने दिया था, बिल्कुल दमदार जो है वो क्लास आई थी, है ना, बिल्कुल संपूर्ण डिटेल भी हमने इसमें दिया था। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसके रहे थे, पार्ट 1 आपको कंप्लीट कराया है, अगर नहीं देखिए तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देंगे। ये पार्ट 2 भी आया था, ये भी बहुत दमदार क्लास थी, संपूर्ण डिटेल व्याख्या जो है हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ इसमें दी थी। आप कैसे पास हों BA BSc BCom 1st year second year third year के जो स्टूडेंट हैं, अपनी स्ट्रेटजी अपना, उनके लिए हमने मूल मंत्र बिल्कुल आपको दिया था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो हम लिंक जो है डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देंगे, आप जरूर देख लीजिएगा।
14 डेज की जो है बिल्कुल रणनीति थी, है ना। क्या पढ़ें क्या स्किप करना है आपको, मनोवैज्ञानिक तरीके से सब कुछ चीज़ें एनालिसिस करने के बाद ही आपको ये बिल्कुल पूरी यूट्यूब की धमदा दमदार जैसे वीडियो हम कह सकते हैं आपको प्रोवाइड कराई गई है। बिल्कुल सारी चीज़ें बताई हैं कि क्या गलती आपको नहीं करनी है, सारी चीज़ें बहुत बेहतरीन तरीके से आपको करवाई हैं। salesmenship की भी जो है वो क्लासेस हमने डाली हैं, यूनिट टू तक हमने कंप्लीट किया है, इसकी भी objective questions की जो है वीडियो हम बहुत जल्द प्रोवाइड कराएंगे। सब कुछ चीज़ें डिटेल्स तो हम वैसे भी पढ़ा चुके हैं, प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लें, सारे विषयों की जो है प्लेलिस्ट बना दी गई है, है ना। अगर आप general science BA के स्टूडेंट हैं, जनरल साइंस अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसका संपूर्ण सिलेबस दिया है और इसके भी objective क्वेश्चन की जल्द ही हम एक सीरीज़ बहुत जल्दी स्टार्ट कर देंगे। एग्जाम से पहले कोशिश रहेगी सब कुछ कंप्लीट कर दिया जाए, है ना। स्वस्थ रहना आपका बेहद ज़रूरी है, स्वास्थ्य आप बिल्कुल ठीक रखें। एग्ज़ाम आपके बहुत पास में है, 28 मार्च 2022 से जो है वो आपके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, तो स्वास्थ्य आप बहुत बेहतर रखें, है ना। कहते हैं ना कि स्वस्थ शरीर में जो है वो स्वस्थ शरीर में बहुत उम्दा जो है वो मस्तिष्क होता है होता है। तो ठीक है, फिर मिलते हैं इसी के साथ अगली वीडियो में। सब्सक्राइब जरूर कर लेना अपने परिवार bscaimwithshivam को और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। स्वस्थ रहिए, पूरी तरीके से अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।